हेलो प्रेंस में में दोबर स्वाइब करते हैं आपका अपनी के चल में आज मैं मिक्स ब्रेच प्राठा बनाने जा रहे हूं तो चलिए बनादे प्राठा बनाने के लिए मैंने गेहूं का आटा लिया है एक कप और उसमें डालूँगी रिफाइन डॉइल थोड़ा सा लिया है मैंने और इसमें आट करूँगी थोड़ा सा नमक और इसको अच्छे से मिक्स करके नॉर्मल पानी से थोड़ा थोड़ा पानी डालकर मैं आटा लगाकर रेडी कर लूगी सॉफ्ट आटा ये मैंने गूंद लिया है और इसको मैं तक्रीबन 7-8 मिनट के लिए धब कर रख दूँगी इतने मैं स्टॉफिंग रेडी कर लूँगी पराठी की पैन मैंने गरम कर लिया है और इसमें 1 टेबल स्पून रिफाइन डाल लिया है मैंने तो अब इसमें हम डालेंगे मसाली तो सबसे पहले हम इसमें आइड करेंगे अध्रक लस्तन कर्दू कस किया हुआ और चॉप्ट आनियन इसको थोड़ा भून ले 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 अन्यन हमारी हलकी सी थोड़ी देखिए कलर इसका थोड़ा ट्रांस्पेरेंट हो गया है और अब मैं इसमें एड करूँगी कैबिच क्याबिच और कॉलिफ्लावज मैंने दौनों ले लिया है यानि कि फूलगोभी और पतागोभी ज़्यादा मात्रा मिली है पतागोभी थोड़ी सी लिया मैंने और इससे थोड़ा सा हम भूल ले ले यह देखिए यह फूल गोवी को थोड़ा सा कतूकस कर लिया है ताकि उसका टेस्ट इज़म बहुत ही अच्छा हर बाइट में आए और मैंने थोड़ा लिया है इसमें कैपसिकम और बैल पेपर इसको मैं आड करूँगी और मैं डालूँगी इसमें मटर ने थ्वोड़ा सा हलका सा बॉयल लगा लिया मटर में और इसमें मैं आग करूँगी दो मैंने बॉयल पेटाटो लिये हैं स्थॉप करके रख लिया हुन коли आग को आपाय और मैं यह आग दरूंगी मान मैं अरह धनिया पत्ती अब इसमें हम एड़ करेंगे थोड़े मसाले, नमक, लाल मिट्स पाउडर, और अच्छे तेज़ को मिक्स कर लेंगे यह पराथा बनाने के लिए एकडम बेड़ी हो गया है और अब इसमें कि ए कि यहां तोड़ लेती हूं कि मीडियम साइज की हुआ है लोयां में से तोड़ लोगी और अब हम पराठा बनाएंगे तो सबसे पहले थोड़ा से आठे में सुखा लगाखर इस पर और एक थोड़ा पूरी से थोड़ी बड़ि एक रोटी हम बेल लेंगे इसकी तो अब मैंने रोटी बेल ली है और इसमें मैं स्टफिंग हमारी ठंडे हो गई है तो मैं इसको थोड़ा सा ये देखिए मैंने हलका सा मैश कर दिया है और अब इसको मैं तक्रीबन दो चमच इसको अच्छे से भर लेते हूँ और इसको इस टैप से हम बंद कर लेंगे यह हमारी लोई भरकर त्यार हो गई है और अब मैं इसमें बेलूंगी पराठा हलके हाथ से विलना है मिलकुल अब हम थोड़ा सा ओई डाल देंगे मैं रिफाइंड ओई यूज़ कर रहे हूं तो तबे पर मैंने ओई डाल दिया है और पराठा इतने ही पराठा रेडी हो रहा है यहां सीक रहा है इतने में दूसरा विल देती हूँ करेंगे हलका हलका यह एक तो मैं कम आच पर ही इसको बनाना है तो कम आच पर ही बना रही हूं मैं क्योंकि ज्यादा तेज आच करेंगे तो अच्छे से फिर यह सिखेगा नहीं उपर उपर से तहां सिख जाएगी और अंदर से अच्छे तरह से कराला नहीं हो पाएगा तो कम आच पर हमें बनाना है पलेट पलेट का यह पराथा एक दम रेड़ी हो गया है दौनों तरब से यह देखें करा रहा हो गया एक दम और अब मैं इसको निकाल लोंगी पलेट में और जो मैंने दूसरा पराथा बेल कर रखा है उसे मैं तबेपर डालकर ऑईल लगाकर अच्छे से पलट पलट कर करारा कर लोंगे अब पराठा हमेशा फोड़ा दबा दबा कर सेखना चाहिए ताकि अच्छे से अंदर तक एकदम बहुत बढ़िया शिख जाए एकदम करारा हो जाए उपर के लियर करारी और अंदर एक्दम सिखी हो ने चाहिए पराटा खाने में बहुत मज़ा आता है फिर पराटा इच्छे बाए हो तो तो हमारे पराटे रेडी हो गए और मैं गैस बंद कर रही हूं और इनको निकाल ले क्यों सब्सक्राइब करने के लिए मेरी रेसिपी कैसी लगी आप मुझे बताइएगा और यदि रेसिपी पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू